नमस्कार, S P N nine news देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूं मानसी जायसवाल। महाराष्ट्र की सियासत में आए दिन नया उतार चढ़ाव देखने को मिल रहा है। अलग अलग दिन अलग अलग जो चुनाव को लेकर के यहां पर प्रतिक्रियाएं सामने आ रही हैं वो तो हैं ही, इसके अलावा महाराष्ट्र की सियासत में जो उलटफेर देखने को मिल रहा है उसमें सबसे बड़ी भूमिका निभाते हुए ajit pawar नजर आ रहे हैं। ajit pawar ने जब से डिप्टी सी एम पद की शपथ ली है तब से कहा जा रहा है कि मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे का अब कोई वजूद ही नहीं बचा है महाराष्ट्र की सियासत में, और एकनाथ शिंदे को दरकिनार करने की कोशिश यहां पर जिस तरीके से भारतीय जनता पार्टी की तरफ से की जा रही है वो जग जाहिर हो चुका है, क्योंकि कहा जा रहा है कि एकनाथ शिंदे के पास अब कोई चारा नहीं बचेगा राज्यपाल को इस्तीफा सौंपने के अलावा। दरअसल ये पूरा मामला अब गर्माता हुआ नजर आ रहा है। सियासत लगातार इस पूरे मुद्दे पर बढ़ती जा रही है और कहीं ना कहीं ये भी कहा जा रहा है कि मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे के जो विधायक हैं वो उनसे नाराज चल रहे हैं। कुछ ऐसे विधायक हैं जो उद्धव ठाकरे गुट में दोबारा से वापस जाना चाहते हैं, कुछ ऐसे विधायक हैं जो उनसे नाराज चल रहे हैं सीटों के बंटवारे को लेकर के। तो इन तमाम मुद्दों पर जो एकनाथ शिंदे हैं उनकी मुश्किलें बढ़ती हुई नजर आ रही हैं। अब कहा जा रहा है कि इन तमाम मुद्दों पर अगर एकनाथ शिंदे कोई फैसला नहीं ले पाए, कोई कदम नहीं उठा पाए तो उनके लिए मुश्किलें खड़ी होती हुई नजर आएंगी। अपना शक्ति प्रदर्शन दिखाने की कोशिश एकनाथ शिंदे इस वक्त करते हुए नजर आ रहे हैं। कहा जा रहा है कि अपने विधायकों के साथ, एम एल एज के साथ वो बैठक कर रहे हैं, सभी को एकजुट करने की कोशिश कर रहे हैं ताकि कोई भी बगावती सुर ना अपना ले और एकनाथ शिंदे को इस्तीफा ना देना पड़े। लेकिन अभी जो स्थिति बनी हुई है महाराष्ट्र में उसके मद्देनजर अगर देखा जाए तो ajit pawar और देवेंद्र फडणवीस इस वक्त डिप्टी सी एम बने हुए हैं, लेकिन यहां पर मुख्यमंत्री से ज्यादा जिम्मेदारी उनके कंधों पर है। और कहा जा रहा है कि भारतीय जनता पार्टी यहां पर जिस तरीके से एकनाथ शिंदे को दरकिनार करने की कोशिश कर रही है उसके मद्देनजर एकनाथ शिंदे के पास इस्तीफा देने के अलावा कोई भी चारा नहीं बचेगा। इन तमाम मुद्दों पर राजनीति बढ़ती जा रही है। दो हज़ार चौबीस का लोकसभा चुनाव भी काफी नजदीक है। ऐसे में लगातार ये कयास लगाए जा रहे हैं कि महाराष्ट्र में बी जे पी जिस तरीके से अपना गढ़ वो बनाती जा रही है, अपनी जो ज़रूरतें हैं वो वहां पर पूरी करती हुई नजर आ रही है, तो ऐसे में दो हज़ार चौबीस के लोकसभा चुनाव के मद्देनजर महाराष्ट्र की लोकसभा सीटें बी जे पी के हक में आ सकती हैं। इन तमाम मुद्दों पर आप क्या सोचते हैं हमें कमेंट करके जरूर बताएं। देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए S P N nine news.